Hi friends, welcome back to Mini Stitch. Friends, आपके पास भी इस प्रकार के स्कार्फ पड़े ही होंगे। आजकल इनको बहुत कम यूज़ करते हैं, इनकी जगह कैप ने ले ली है, तो लेडीज़ भी कैप ज़्यादा यूज़ करने लगे हैं विंटर सीज़न में। तो ये मेरे पास पड़े हुए थे पुराने वाले, मैंने इनको निकाला और इनका एक बहुत ही प्यारा सा reuse मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जो आपके अब बहुत काम आने वाला है। तो यहाँ पे मैंने एक स्कार्फ को लिया है, फोल्ड कर लिया है और यहाँ पे जो सेंटर था इसमें मार्किंग कर लिया है। यहाँ पे ट्रायंगल शेप में हम इनको फोल्ड करेंगे, दूसरे वाले को भी ट्रायंगल शेप में फोल्ड करके और सेंटर पे मार्किंग कर लेंगे। दोनों के ऊपर सेंटर में मार्किंग कर लेंगे। और अब जो हमने मार्किंग किया है उसके दोनों साइड में 5.5 इंच पे मार्किंग करेंगे, यानी कि टोटल हमको यहाँ पे 11 इंच सेंटर में लेना है। 11 इंच पे मार्किंग करेंगे। तो दोस्तों आप अपना रिव्यू ज़रूर दीजिएगा, आपको वीडियो कैसा लगा, और उसके लिए आपको लास्ट तक वीडियो ज़रूर देखना पड़ेगा। तो यहाँ पे अब मैंने मार्किंग कर लिया है, ये जो सेंटर वाला हिस्सा है ये टोटल 11 इंच का हो गया यहाँ तक दोनों का। अब हम इनको फिर से सीधा करेंगे और इनकी जो राइट साइड है वो अंदर की साइड रखेंगे। यहाँ पे इस प्रकार से इनकी राइट साइड अंदर करते हुए एक दूसरे के ऊपर रखेंगे और इसके चारों कॉर्नर को आपस में मिला लेंगे। बिल्कुल एक बराबर इनको फैला लेना है। और फ्रेंड्स, आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन भी ऑन करना ताकि हर एक वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। अब जो हमने ये सेंटर में मार्किंग किया था, आप देख रहे हैं, इसको सीधा लाइन ड्रॉ कर लेंगे यहाँ पर और इसके आगे भी कॉर्नर तक दोनों साइड में सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। यहाँ पर इधर ये लाइन ड्रॉ हो जाने के बाद में जो हमने अब ये छोटा निशान लगाया है सीधे वाला, ये वाला, इससे दोनों साइड में सिलाई लगा देंगे, सेंटर वाला छोड़ देंगे ऐसे ही और साइडों में सिलाई लगाएंगे। साइड में सिलाई हो जाने के बाद में फिर इनको इस प्रकार से पकड़ के उठाएंगे। आप देखेंगे कि बीच में ओपन रह गया ये 11 इंच वाला हिस्सा और दोनों साइड से यहाँ पे हमने सिलाई लगा दी है। दोस्तों कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। अब आप देखिए हम इसको कैसे यूज़ कर रहे हैं। इस प्रकार से बांध करके हमने गर्मी के लिए स्कार्फ बना दिया है, आपको गर्मी से बचाएगा और यूज़ भी हो जाएगा, ऐसे ही बेकार भी नहीं पड़ा रहेगा। यहाँ पे पूरा अच्छे से फेस कवर हो गया है, सिर भी कवर हो गया है। तो कैसी लगी कमेंट।